How to fix OnePlus Nord N100 Google keeps stopping problem. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube चैनल पर। तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कैसे आप जो है अपने वन प्लस के डिवाइस में Google keeps stopping problem solve कैसे कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर आपको यहाँ पे गूगल के रिलेटेड प्रॉब्लम है, अगर आपका गूगल बार बार जो है स्टॉप होते हैं तो आपको कैसे Problem Solved करना है ये मैं आपको इस वीडियो पे बताने वाला हूँ। वीडियो को अंत तक देखें, जो भी सॉल्यूशन होगा दोस्तों आपको बस वही फॉलो करना है, ठीक है। एंड एंड आपका प्रॉब्लम भी फिक्स हो जाएगा। तो वीडियो के साथ साथ बने रहिए, साथ ही साथ दोस्तों चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को क्लिक कीजिए ताकि आपको लेटेस्ट अपडेट वगैरह मिलते रहे। अगर आप ऑनलाइन पैसा कमाना चाहते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाएगा और किसी भी प्रॉब्लम के रिगार्डिंग आप हमें Twitter पे फॉलो करके मैसेज कर सकते हैं। तो दोस्तों चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों आपको करना क्या है, आपको दोस्तों जाना है प्ले स्टोर में, सर्च करना है गूगल। तो यहाँ पे आपको टाइप करना है Google, G O double G L E Google, and then आप यहाँ पे दोस्तों फाइंड आउट करें अपना गूगल को। तो स्क्रॉल डाउन करते रहिए, आपको मिल जाएगा। तो यही पे दोस्तों आपको आ, मिल जाना चाहिए गूगल का ऐप जो है। तो यहाँ पे कहाँ पे वो चेक करना होगा, ये होगा Google Drive, Google Chrome and where is Google. तो यहाँ पे दोस्तों गूगल का जो ऑप्शन है वो आ ही नहीं रहा है, ठीक है। तो हम प्रोफाइल पर जाएंगे, मैनेज ऐप पर क्लिक करेंगे और यहाँ पे दोस्तों मैनेज पर जाएंगे तो यहाँ पे हमें मिल जाएगा गूगल। तो ये रहा। तो इसको बस आपको अपडेट करना है, ठीक है। फाइंड आउट करके अपडेट कर लेना। अपडेट करने के बाद मोबाइल को रिस्टार्ट करें और चेक करके देखें। अगर Problem Solved हो जाते हैं तो दोस्तों अच्छी बात है, लेकिन अगर आपको अभी भी सेम प्रॉब्लम आ रहा है तो जाइए दोस्तों मोबाइल के सेटिंग पर और उसके बाद दोस्तों आपको स्क्रॉल डाउन करके ऐप एंड नोटिफिकेशन पे आना है and then see all apps पर जाना है और उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे सर्च कर लेना है गूगल। तो चलिए ये रहा दोस्तों गूगल। और उसके बाद में दोस्तों आपको जाना है storage and cache, clear storage पर क्लिक करना है, क्लियर ऑल डेटा करके ओके कर देना है। उसके बाद बैक करना है। बैक करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे सारे परमिशंस अलाउ करना होगा गूगल के और उसके बाद मोबाइल को रिस्टार्ट करके देखें, आपका Problem Solved हो जाएगा। तो इस तरीके से आप अपने गूगल के ये Problem Solved कर सकते हैं। अगर आपका गूगल बार बार कीप स्टॉपिंग हो रहा है तो आप सिंपली इस सॉल्यूशन को फॉलो कीजिए। और दोस्तों एक चीज़, अगर आपका सिस्टम अपडेट नहीं है मोबाइल सॉफ्टवेयर, तो मोबाइल सॉफ्टवेयर को अपडेट कर लेना। तो इसी के साथ आपका कंप्लीट सॉल्यूशन हो जाएगा और आपका प्रॉब्लम भी फिक्स हो जाएगा। उम्मीद करते हैं आपको वीडियो पसंद आया होगा। Thanks for watching. Samsung A twelve.